Elite Study platform पर आप सभी का स्वागत है। इस वीडियो में डिस्कशन करेंगे 6 जून 2021 के हिमाचल प्रदेश राष्ट्रीय तथा अंतर्राष्ट्रीय Current Affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, वर्ल्ड एयर क्वालिटी रिपोर्ट 2020 के मुताबिक दुनिया के 30 सबसे प्रदूषित शहरों में भारत के कितने शहर है? तो 22 भारत के शहर है जो कि सबसे प्रदूषित माने जाते हैं। साथ में आपको याद रखना है जो हमारी राजधानी दिल्ली का क्षेत्र है, दुनिया के जो सबसे प्रदूषित राजधानी है उसमें दिल्ली का नाम आता है। लेकिन देखिए कुछ ना कुछ हमें इस पर्यावरण को बचाने के लिए करना होगा, क्योंकि पिछले कल ही इन्वायरमेंट डे बनाया गया था, तो इस कारण बहुत सी अध्ययन सामग्री हमें पर्यावरण से संबंधित देखने को मिली है। हमारा भी प्रयास है इस वीडियो में बहुत से प्रश्न आज आपको पर्यावरण से संबंधित पढ़ाए जाए। भारत के किस राज्य में पहली बार वनस्पतियों के डेटा का बैंक तैयार किया जा रहा है? <clears throat> देखिए भारत का एक ऐसा राज्य है जहाँ पे जो वनस्पति है उसका डेटाबेस का एक बैंक तैयार किया जा रहा है, तो ये काम किया जा रहा है उत्तराखंड के द्वारा। Option C is the right answer. भारतीय रेलवे किस वर्ष तक कार्बन उत्सर्जन को शून्य तक ले जाने का लक्ष्य निर्धारित किया गया है? तो वर्ष 2030 तक का हमारा जो रेलवे डिपार्टमेंट है वो चाहता है कि हम जो कार्बन उत्सर्जन है उसको जीरो लेवल पर लेके, काफ़ी अच्छी बात है पर्यावरण के परिप्रेक्ष्य में यदि देखा जाए। 1989 को तियानमेन चौक नरसंहार किस देश से संबंधित है? तो ये चीन में एक घटना हुई थी, लोकतंत्र के बहाली के लिए लोग संघर्ष कर रहे, लेकिन वहाँ पे नरसंहार हुआ था, आप इसे याद रखिएगा। 1989 की घटना है और जब आपको एक, एक या दो दिन पहले I think इसकी जो जयंती थी वो बनाई गई, उसके कारण समाचार पत्रों की सुर्खियों में रहा है। इसाक हर्जोग किस देश के राष्ट्रपति नियुक्त हुए हैं? देखिए पहले तो हम इस तरह के नाम रिमेंबर रखने होते हैं, जो नव नियुक्तियां होती है वहाँ से तो निश्चित तौर पे प्रश्न पूछा ही जाता है। <clears throat> तो आपको यहाँ पे बताना है इसाक हर्जोग। देखिए तो याद रखिएगा इनके बारे में, ये इजराइल के राष्ट्रपति बने और इजराइल बहुत ज़्यादा सुर्खियों में रहा है इस बार, ठीक है। तो आप याद रखिएगा इजराइल की राजधानी है यरूशलेम और इजराइल की मुद्रा है इजरायली सिकेल। दोनों प्रश्न आपके लिए महत्वपूर्ण है। व्हाट्सएप ने किस व्यक्ति को भारत के लिए शिकायत अधिकारी नियुक्त किया है? तो प्रेस बी वाल का नाम आपने याद रखना है। इन्हें बनाया गया है व्हाट्सएप ग्रुप का भारत के लिए शिकायत अधिकारी, इनको अपॉइंट किया गया है। व्हाट्सएप की स्थापना हुई थी वर्ष 2009 में और वर्तमान में जो इसके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर है उनका नाम है विल कैथकॉर्ट, ठीक है। बिल कैथकॉर्ट वर्तमान में व्हाट्सएप के सीईओ है। याद रखिएगा आजकल काफ़ी ज़्यादा सुर्खियों में है सोशल मीडिया, क्योंकि जो नए इनके प्राइवेसी के नियम थे उनके ऊपर हमारी हिमाचल भारत सरकार के द्वारा भी आ, कुछ अच्छे निर्णय लिए गया था कि उस प्राइवेसी के ऊपर किसी तरह का एकाधिकार ना बन पाए। तो अब देखिए यहाँ पे <clears throat> एक ग्रीवेंसेज ऑफिसर अपॉइंट कर दिए गए हैं व्हाट्सएप की तरफ से। आ, दूसरा संयुक्त राष्ट्र वैश्विक सतत परिवहन सम्मेलन 14 से 16 अक्टूबर 2021 को कहाँ पर आयोजित होगा? तो देखिए इसका आयोजन होगा बीजिंग में और बीजिंग शहर पड़ता है आपका चीन में, याद रखिएगा। नेक्स्ट वन is, डब्ल्यू एच ओ ने किस देश में पाए जा पाए गए कोविड नाइन्टीन वेरिएंट का नाम कप्पा और डेल्टा रखा है? भारत, श्रीलंका, अमेरिका या जापान? तो इस प्रश्न का सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, यानी भारत में जो कोविड नाइन्टीन का पैंडेमिक पाया गया है डब्ल्यू एच ओ के द्वारा उसको नाम दिया गया है <coughs> कप्पा और डेल्टा। साथ में आपको याद रखना है वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना हुई थी सात अप्रैल 1948 को और इसका मुख्यालय है जिनेवा स्विट्जरलैंड में। वर्तमान में जो इसके अध्यक्ष है उनका नाम है डॉक्टर टेड्रोस अधानोम ग्रेब्सस। ठीक है, तो ये इतने फैक्ट यदि आप याद रख लेते हैं तो आप बड़े से बड़ी परीक्षा को भी आसानी से क्वालिफाई कर लेंगे। मैग्मा फिनकॉर्प का अध्यक्ष किसे नियुक्त किया गया है? तो देखिए मैग्मा फिनकॉर्प का अध्यक्ष बनाया गया है अदार पूनावाला को। ऑप्शन डी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। Centre for world university ranking 2021-22 के मुताबिक विश्व स्तर पर रैंकिंग में शीर्ष स्थान हासिल किया है। तो देखिए नंबर वन पे रही है यहाँ पे Harvard university. Harvard university is the right answer. और साथ में आपको याद रखना है कि भारतीय पैक का नेतृत्व डबल I am Ahmedabad करता है, जिसको जिसने 415वीं रैंक हासिल की है और उसके बाद भारतीय जो विज्ञान संस्थान है फोर हंड्रेड फिफ्टी नाइन्थ रैंक पे रहा है। तो हमारा एजुकेशन सिस्टम देखिए वर्ल्ड में यदि कंपैरिजन किया जाए और इस रिपोर्ट के मुताबिक बेहतरीन नहीं है। भारत का पहला स्वदेशी तापमान डेटा लॉगर एमबी टैग किसके द्वारा विकसित किया गया है? तो डबल I T रोपड़ के द्वारा इसे विकसित किया गया है। This is very important question. Next one, विश्व साइकिल दिवस कब मनाया जाता है? याद रखिएगा तीन जून को मनाया जाता है विश्व साइकिल दिवस और पाँच जून को मनाया जाता है विश्व पर्यावरण दिवस, ये भी आपने याद रखना है। आगे हम डिस्कशन करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही महत्वपूर्ण Current Affairs के बारे में। पहला प्रश्न है, हिमाचल प्रदेश की राजधानी शिमला में जलापूर्ति एवं मल व्यवस्था के लिए किसके द्वारा वित्तीय सहायता उपलब्ध करवाई जा रही है? एक बहुत बड़ा सतलुज से पानी का प्रोजेक्ट है, सतलुज नदी से पानी उठाया जाएगा और शिमला में उसकी जलापूर्ति की जाएगी। शिमला में जो हमारा सीवरेज सिस्टम है, जो मल व्यवस्था है, उसके ऊपर भी धन मुहैया करवाने की बात कही गई है। तो आपको इन चार ऑप्शनों में इसका सही उत्तर पहचानना होगा। एशियन डेवलपमेंट बैंक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, केंद्र सरकार या फिर विश्व बैंक। तो आपको बता दें जो फंडिंग का काम है ये किया जा रहा है विश्व बैंक की सहायता से। Option C is the right answer. This is important question. Next one is Bhootnath पुल हिमाचल प्रदेश के किस जिला में स्थित है? तो भूतनाथ मंदिर की बात करें तो आपका मंडी में पड़ता है। यदि भूतनाथ पुल की बात करें तो ये आपका कुल्लू में है। हाल ही में जो माननीय हमारे शिक्षा मंत्री इस पुल की जो दुर्दशा है उसका उन्होंने अवलोकन किया है और उन्होंने आदेश दिया कि जल्दी से इसकी जो दुर्दशा है उसे सुधारा जाए। तो आप याद रखिएगा।
बॉलीवुड अभिनेत्री यामी गौतम का संबंध हिमाचल प्रदेश के किस जिला से है? तो मूलतः इनका संबंध है बिलासपुर से, लेकिन इन्होंने एक गोहर के समीप एक फार्मा हाउस भी <clears throat> खरीदा हुआ है और आजकल सुर्खियों में क्यों है ये आपको बता दें। तो बॉलीवुड की अभिनेत्री है यामी गौतम। तो गोहर, देखिए गोहर एक स्थान पड़ता है हमारा मंडी जिला के अंतर्गत ही है। तो गोहर के समीप एक न्योरी गांव है, वहाँ पे यामी गौतम का अपना एक फार्म हाउस है। तो इसी फार्म हाउस में इन्होंने दो द उड़ी दी सर्जिकल स्ट्राइक जो फिल्म बनी है उसके जो निर्देशक थे, डायरेक्टर थे आदित्य धर, इनके साथ ये परिणय सूत्र में बंदी है। तो ये आपको याद रखना है। हिमाचली अभिनेत्री है यामी गौतम, उन्होंने शादी कर ली है आदित्य धर से, जो कि उड़ी दी सर्जिकल स्ट्राइक फिल्म के डायरेक्टर भी रहे हैं। मंडी जिला के बल क्षेत्र में किस फसल को झुलसा रोग यानी लेट व्हाइट से भारी क्षमता पहुंचती है? देखिए बल घाटी को मिनी पंजाब के नाम से भी जाना जाता है और इसी बल घाटी में आपका जो अंतर्राष्ट्रीय एयरपोर्ट है वो बनने जा रहा है। इसी बल घाटी में आपकी हिमाचल प्रदेश की मेडिकल यूनिवर्सिटी है। इसी बल घाटी में उस अटल मेडिकल यूनिवर्सिटी के अंदर ही आपका लाल बहादुर शास्त्री मेडिकल कॉलेज है। यही बल घाटी का जो क्षेत्र है वही अपने ऑटोमोटो ऑटोमोबाइल के क्षेत्र में भी ये जानी मानी एक शख्सियत है। और आपने रिवालसर पर्यटन स्थान के बारे में सुना होगा, वो भी इसी बल घाटी में पड़ता है। तो इसी बल घाटी में जो हमने इसकी फर्टिलाइट की बात की, मिनी पंजाब के नाम से जाना जाता है। तो यहाँ पे देखिए वर्तमान में जो हमारा बरसात का सीजन जैसे शुरू होता है, यहाँ पे बहुत ही बम्पर टमाटर की फसल की जाती है। ठीक है जी, भारत के विभिन्न तरह के कोनों में यहाँ से टमाटर जाता है। ठीक है जी, तो ये आपने याद रखना है। और इस समय में देखिए जो बरसात का मौसम होता है, बहुत ही कम जगह पे टमाटर की फसल होती है इस बरसात में, लेकिन ये बल वैली है, पूरे भारत की जो टमाटर की आवश्यकता होती है वो यहाँ से पूरी होती है। तो आपको बहुत ही महत्वपूर्ण ज्ञान यहाँ के बारे में दिया है, ये सारी चीज़ें आप याद रखिएगा। रिपोर्ट के मुताबिक हिमाचल प्रदेश में वर्ष 2017 के मुकाबले वर्ष 2019 तक वन के दायरे में कितनी बढ़ोतरी हुई है? देखिए सिंपल सा टिप्स आपने याद रखना है, हर दो वर्ष के बाद ये वन सर्वेक्षण होता है। 2017 में हो तो 2019 में, 2021 के एंड में होगा। 2019 की रिपोर्ट आपके लिए इंपॉर्टेंट है। जब भी 2019 की रिपोर्ट के बारे में बात की जाए, हिमाचल प्रदेश का कितना क्षेत्रफल बढ़ा है, तो आपने तीन बार तीन का जो आंकड़ा है तीन सौ तैंतीस ये याद रखना है, पॉइंट फाइव टू साथ में जोड़ लीजिएगा, आपका आंसर कभी भी गलत नहीं होगा और निश्चित तौर पे प्रश्न किसी न किसी परीक्षा में आपका जरूर पूछा जाएगा। साथ में आपको एक बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी और दे दें, फॉरेस्ट सर्वे ऑफ इंडिया की रिपोर्ट 2019 के अनुसार कुल्लू और लाहौल स्पीति जिले को छोड़कर बाकी 10 जिलों में वनों का आकार बड़ा है। इनमें सबसे बेहतरीन प्रदर्शन जिला कांगड़ा का रहा है, दूसरे नंबर पर ऊना है और तीसरे नंबर पर हमीरपुर के जंगलों का आकार बड़ा है। ये फैक्ट भी आप याद रखिएगा, मुख्य परीक्षा में भी आप इन तरह के इस तरह के फैक्ट का इस्तेमाल कर सकते हो।
हिमाचल प्रदेश में कौन सा अस्पताल कोरोना की वैक्सीनेशन उपलब्ध करवाने वाला प्रदेश का पहला निजी अस्पताल बन गया है? निजी शब्द यहाँ पे आपने जरूर जोड़ना है, ठीक है जी। तो ये अस्पताल है जी जिला कांगड़ा का फोर्टिस अस्पताल है। ऑप्शन सी इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर है। व्याख्या, हिमाचल प्रदेश के कांगड़ा का फोर्टिस अस्पताल प्रदेश का पहला अस्पताल बन गया है जहां पे वैक्सीन लगवाने वालों के लिए कोविशील्ड की कीमत साढ़े आठ सौ रुपये और कोवैक्सीन की कीमत साढ़े बारह सौ रुपये निर्धारित की गई है। तो स्टूडेंट्स आप देरी ना कीजिएगा, आप अपने गूगल प्ले स्टोर में जाइए और वहाँ पे टाइप कीजिए Elite Study एजुकेशन और एजुकेशनल ऐप इंस्टॉल कर लीजिए। बहुत ही महत्वपूर्ण अध्ययन सामग्री से लैस हमारा एचएस का कोर्स लॉन्च हो चुका है। एक ही कोर्स में आपको 10 वर्षों के ओल्ड क्वेश्चन पेपर मिलते हैं जिनको आप अटैम्प्ट कर सकते हैं वहाँ पर जाकर और अपने आप को परख सकते हैं कितना आपका स्कोर रह रहा है, कहाँ पर आपकी कमी रह रही है, और लास्ट में आपको explanation के साथ में उसके उत्तर मिलेंगे जिसके आधार पर आप अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। सिक्स मंथ की इसकी वैलिडिटी है। कंप्लीट सिलेबस पैकेज की आपको पीडीएफ मिलेगी, पिछले पंद्रह माह के Current Affairs और मॉक टेस्ट आपको दस उत्कृष्ट श्रेणी से लेस मॉक टेस्ट भी मिलेंगे। तो ये सारी के सारी आपको अध्ययन सामग्री मिलती है Elite Study के इस एजुकेशनल ऐप पे। पुलिस का कोर्स भी वहाँ पे लॉन्च हो चुका है, उसे भी आप अवेल कीजिएगा। तो देरी ना कीजिएगा, पहले आप इसका फ्री डेमो लीजिएगा, उसके बाद यदि आपको अच्छा लगेगा तो आगे बढ़िएगा। और Elite Study कोरोटीन हिमाचल प्रदेश की पहली ऐसी वेबसाइट है जहां पे आपको विभिन्न तरह के कॉम्पिटिटिव एग्जाम की उत्कृष्ट किताबें उपलब्ध करवाई जाती है। इस वेबसाइट को विजिट कीजिएगा और इन किताबों के साथ में अपनी तैयारी को आगे बढ़ाइएगा। ये कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक के बीच में आपकी सच्ची साथी का काम ये किताबें करेगी। कोऑपरेटिव बैंक में रेगुलर क्लर्क की परीक्षाओं के लिए एडवर्टीजमेंट आउट हो चुके हैं। हिमाचल प्रदेश में कुछ दिनों में बम्पर भर्तियां होने वाली है। आप अपनी तैयारी को मजबूत कीजिएगा और आगे बढ़िएगा। Thank you very much. Keep watching Elite Study YouTube channel.